हेलो एवरिवान मैं डॉक्टर तन्मे कुमार आज इस वीडियो में डिस्कस करूंगा ब्रीधिंग एक्ससाइज यानि की फेफडों की वह एक्ससाइज जो किसी भी लंग कंडिशन में फाइदेमन साबित होती है जैसे आज कल कोविट पैंडेमिक के दौरान इन हैं और इसके लिए आपको किसी भी हेवी मशीनरी की ज़रूरत नहीं है जैसा कि हम जानते हैं कि कोरोना वाइरिस सीधा हमारे लंग्स पर अटैक करता है जिससे हमारी ऑक्सिजन साचुरेशन जैसे आप आज कल सुन रहे होंगे स्पी ओटू वो भी कम हो जाता है जिसका मत सब्क्सिजन की कमी होती है और हमारे बौड़ी पांच के अंद्र प्रॉप्र अउक्सिजन नहीं पहुंच पाती है इन ऐक्सिशाइज़ को करने सेब अपना लंग फंक्शन और आपना ऑक्सिजन साचूरेशन बहुत अच्छे से में इंक्सॉएं एक्सौको या आराम से करेंगे और इन exercises को करते हुए आपको किसी भी तरह का strain या stress नहीं आना चाहिए इस exercise को करने से पहले आप कुछ इस position में लेट जाएंगे इस position को हम medical terms में semi foulless position भी कहते हैं इस position में exercise करने का फायदा यह है कि हमारा जो diaphragm होता है वो और भी नीचे अराम से जा पाता है और हमारे लंग्स को expand होने का और अच्छा मौका मिलता है इससे होता यह है कि हमारे लंग्स के अंदर जो हमा oxygen का exchange है वो और भी अच्छा होता है और हमारा oxygen concentration बढ़ सकता है अब आप किसी भी sofa, chair या आपने बैठ के ऊपर ही एक ऐसे inclined position में बैठ सकते हैं जिसे हम modified semi followers position भी कह सकते हैं यह position बहुत ही relaxing रहती है जिसके अंदर हम बहुत ही effectively अपनी breathing exercise कर पाते हैं अब हम पहली exercise discuss कर रहे हैं जिसका नाम है diaphragmatic breathing जैसे हमने भी discuss किया था कि diaphragm एक बहुत important respiratory muscle है जब diaphragm नीचे जाता है तो हमारी chest के अंदर एक negative pressure बनता है जिसकी वजह से हमारे lungs जादा expand कर पाते हैं और जब हमारा पेट फूलता है तभी हमारा diaphragm नीचे जाता है तो इस exercise के अंदर आपको ध्यान यह रखना है कि जब आप सास अंदर खीचते हैं तब आपका पेट फूलना चाहिए ना कि आपकी छाती तो इस तरीके से हम यह exercise करेंगे अब इस exercise में जैसे आपने देखा कि मेरा चेस्ट का expansion बहुत ही कम था और मेरा पेट उपर की तरफ आ रहा था अब जो हम next exercise discuss करने जा रहे हैं वो है पर्स लिप ब्रीधिंग इसके अंदर आपको क्या करना है कि आप नात से गहरी सास लेंगे और मुझ से सास छोड़ते हुए आपको फूप मारते हुए सास को छोड़ना है और ऐसे कि माली जे सामने एक मोम बत्ती है और आपको उसको बुजाने की कोशिश करनी है आप ऐसे गहरी सास लेंगे और ऐसे मुझ से सास छोड़ेंगे मुझ से सास छोड़ते हुए ऐसा लगना चाहिए जैसे आप सास को बहुत दूर तक छोड़ना चाहरे हैं इस एक्सेसाइज को करते हुए हमारे लंग्स में एक पॉजिटिव प्रेशर जेनरेट होता है जिसकी वजह से हमारा ऑक्सिजन का एक्सचेंज बेटर होता है अब हम बात करेंगे थोरासिक एक्सपैंशन एक्साइज के बारे में इस एक्सेसाइज के टाइम पर हमारा जो इस exercise को करते हुए जब आप सांस लेंगे तो आपकी comfort के हिसाब से आप अपने हाथ या तो आगे से उपर उठाएंगे या आप ऐसे side से हाथ उपर उठाएंगे आपको सांस अपनी नाग से ही लेनी है और आपको अपनी सांस से छोड़नी है वो मुझ से ही आप छोड़ेंगे अब हम बात करेंगे segmental breathing exercise के बारे में इसके अंदर हमारा main goal होता है कि हम लंग के किसी एक पार्ट को जाधा air provide करना चाहते हैं ताकि वहां की expansion जाधा हो यह exercise को करने के लिए आपको किसी भी दुपट्टे चुनिया कोई भी कपड़ेगी जो की लंबा हो उसकी जरूरत पड़ेगी जिस side के लंग को आप जाधा की opposite side पर लेकर जाएंगे अब आप को ध्यान देना है कि इसकी कैसी रसी नहीं बननी चाहिए यह थोड़ा फैला हुआ रहना चाहिए और इसको आप फिर से ऐसे पीछे से घुमाते हुए इस हाथ में पकड़ लेंगे इसको पुल देते हुए आप नाक से घहरी सास अंदर लेंगे और मूह से सास बाहर छोड़ेंगे अगया कि इस सब्सक्राइब करते हैं जिसकी बज़ा से इस साइड में मुझे जाधा एर एंटृ मिलेंगी और इधर के लंग को जाधा एक्स्पैंशन मिलें अब हम बात करेंगे प्रोणिंग की जिसे हम उल्टा लेटना या प केट के बार लेटना भी कहते हैं कई रिसरच में ये पाया गया है कि जब आप उलटा लेट कर डीप ब्रीधिंग एकसरइस करते हैं तो हमारा oxygen saturation level जो है काफी increase होता है कई researches में ये पाया गया है कि जब आप उल्टा लेट कर deep breathing करते हैं तो उससे आपका oxygen saturation में 10% का increase आता है अब इसके अंदर जो best तरीका है वो जब आप उल्टा लेटते हैं तो आपको अपने आपको तकियों से support करना चाहिए ताकि आप एक अच्छी relaxed position में लेट कर deep breathing exercise कर पाएं जिसकी वजह से आपका oxygen saturation increase होगा अब आपको उल्टा लेट कर deep breathing exercise करनी है आपको नाग से गहरी सास अंदर लेनी है और मुह से गहरी सास बाहर छोड़नी है आप लेटते हुए आप तकियों का इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो आप तकियों को अपने सर के नीचे अपने हाथ यापने प जैसे आपको पहले बताया था नाग से गहरी सास लेते हुए मुह से आपको छोड़नी है इन exercise को आपको हर 5-6 घंटे में 5-6 बाप करनी चाहिए इन exercise को करते हुए किसी भी प्रकार का stress नहीं आना चाहिए जब आप ये exercise के बाद अपना oxygen saturation level चेक करेंगे तो उसके अंदर आपको थोड़ी बढ़ोतरी भी मिलेगी यदि आप एक कोविट पेशिंट है और आपका oxygen saturation फॉल कर रहा है और 94 के नीचे है तो अपने physician से बात जरूर करें इस करोना की लड़ाई में मास्क जरूर लगाएं लोगों से दोगस की दूरी बना आई रखें बिना वजा बाहर ना निकलें और अपना समय आने पर वैक्सीन जरूर लगवाएं हातों को हर थोड़ी देर में दोएं और sanitize करें अपना भी ध्यान रखें और अपने चारों तरफ लोगों का भी ध्यान रखें इस कोरोना की लड़ाई में हम जीतेंगे और को